नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Thunderstorms और Tornadoes, ये दो मेजर टॉपिक्स हैं आज की वीडियो के। Thunderstorms कैसे होते हैं? तो जो आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है वो एक प्रकार का थंडरस्टॉर्म है। आप देखिए पेड़ों के सामने ये थंडरस्टॉर्म कितने खतरनाक लग रहे हैं, कितने खतरनाक बादल हैं, बहुत डेंजरस, एक्सट्रीम जबरदस्त क्लाउड यहाँ पे बने हुए हैं। वहीं पे अगर आप टॉर्नेडो की बात करोगे वो भी अपने आप में बड़े डेंजरस होते हैं। अगर आप यहाँ पे देखो तो आपको एक टॉर्नेडो नजर आ रहा है। Thunderstorms जहां पे बनते हैं वहीं पे लोकल लेवल पे आपका टॉर्नेडो ही बनता है। वैसे तो देखिए जो थंडरस्टॉर्म है और Tornadoes हैं ये लोकल ज्योग्राफिकल फिनोमिना है। ये साइक्लोन जितने बड़े नहीं होते हैं, जितना बड़ा टेम्परेट साइक्लोन होता है या इवन ट्रॉपिकल साइक्लोन होता है, उतने बड़े ये टॉर्नेडो और थंडरस्टॉर्म नहीं होते हैं। यूएस वगैरह में देखोगे तो आपको टॉर्नेडो और थंडरस्टॉर्म बहुत दिखेंगे, खासकर यूएस वगैरह की मूवी में आपको टॉर्नेडो तो दिख ही जाते हैं। सुपरमैन मूवी में भी आपको ये जो शायद मैन ऑफ स्टील मूवी में इस तरीके का एक टॉर्नेडो दिखा था। तो क्या सीन है भाई इन Tornadoes का और thunderstorms का, इनको हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। ये जो हमारा चैप्टर नंबर 10 है एनसीईआरटी की किताब का, इसमें आपका थंडरस्टॉर्म और Tornadoes को समझना जरूरी है। सबसे पहला तो क्वेश्चन ये बनता है कि ये थंडरस्टॉर्म बनते हैं कहाँ पे? क्या कोई फिक्स ज्योग्राफिकल लोकेशन है जहां पे थंडरस्टॉर्म बनेंगे? वैसे मैं आपको बता दूं ये थंडरस्टॉर्म दुनिया में किसी भी ज्योग्राफिकल लोकेशन पे बन सकते हैं, किसी भी ज्योग्राफिकल लोकेशन पे बन सकते हैं, लेकिन ज्यादातर केसेस में ये मिड लैटिट्यूड्स में बनते हैं। एक बार इसकी थ्योरी को हम लोग समझते हैं। देखिए, other severe local storms और thunder local storms and tornadoes. अभी तक हम लोग साइक्लोन्स की बात करते आ रहे हैं, तो साइक्लोन के बाद अगर लोकल लेवल पे कोई बहुत बड़ा स्टॉर्म या तूफान टाइप का आता है उसको आप थंडरस्टॉर्म या टॉर्नेडो बोलते हो। छोटे ड्यूरेशन के होते हैं, छोटे एरिया को अफेक्ट करते हैं, बट बहुत वायलेंट होते हैं। थंडरस्टॉर्म बनता है क्यों? It is caused by intense convection on moist hot days. और मॉइस्ट हॉट डेज पे इंटेंस कन्वेक्शन दुनिया में कहीं भी हो सकता है। एक थंडरस्टॉर्म में एक वेल ग्रोन क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बनेगा जिसमें थंडर होगी, लाइटनिंग होगी। क्लाउड्स के टाइप्स अभी आगे डिस्कस होंगे, इसलिए यहाँ पे मैं ज्यादा बातचीत नहीं कर रहा हूँ। क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड किस प्रकार का बनता है तो अब यहाँ देख सकते हो कितने डेंजरस जो बड़े-बड़े आपको क्लाउड दिख रहे हैं, ये एक्चुअली में क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स हैं। ठीक है, तो ये क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बनेंगे, बहुत तगड़ा थंडर और लाइटनिंग होगा, माहौल कुछ ऐसा होगा, और ये आप कह सकते हो ये डेंजरस माहौल है। ये देखिए कुछ इस प्रकार का माहौल आपको एक थंडरस्टॉर्म में नजर आएगा। ठीक है भाई, अब होता यह कि अगर ये थंडरस्टॉर्म और इसके जो बादल हैं वो बादल आपके सब जीरो टेम्परेचर में पहुंच गए, वैसे तो आप देखो ये बादल आपके बहुत ऊपर जा रहे हैं, इनफैक्ट आप देखो कि ट्रोपोपॉज को ऑलमोस्ट ये क्रॉस कर रहे हैं। कभी-कभी क्या होता है कि ये जो बादल होते हैं वो सब जीरो कंडीशंस में भी पहुंच जाते हैं, तो उसके बाद जब बारिश नीचे गिरेगी ना, थंडरस्टॉर्म में पानी नीचे गिर रहा है, तो अब जो बारिश नीचे गिरेगी वो हेल के फॉर्म में नीचे गिरेगी, हेल स्टॉर्म आएगा, और हेल स्टॉर्म अपने आप में एक अलग बवाल है। हेल स्टॉर्म कैसा दिखता है अगर आपको देखना है तो आप इस पर्टिकुलर वीडियो को देखिए। देखिए छोटे-छोटे बर्फ के गोले से नीचे गिर रहे हैं, ये होता है आपका हेल स्टॉर्म। ठीक है ना, पानी नहीं गिर रहा है, बर्फ के गोले नीचे गिर रहे हैं। This is basically hail storm.
तो अगर थंडरस्टॉर्म के जो बादल हैं वो सब जीरो टेम्परेचर से पहुँच गए तो वो हेल स्टॉर्म के फॉर्म में भी नीचे आ सकते हैं। ठीक है भाई, तो ये चीज है। अगर इनसफिशिएंट मॉइस्चर है तो डस्ट स्टॉर्म भी आ सकते हैं। तो ये थंडरस्टॉर्म बनता क्यों है? It is characterized by intense updraft of rising warm air, which causes the clouds to go bigger and rise to great height. This causes precipitation. Later, down draft brings down to the earth the cool air and the rain. From severe thunderstorms, sometimes spiraling winds descends like a trunk of elephant with a great force with very low pressure at the center, causing massive destruction on the way. Such a phenomenon is called tornado. Tornado से पहले एक बार thunderstorms देख लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि थंडरस्टॉर्म वैसे पूरी ज्योग्राफिकल लोकेशन कहीं पे भी बन सकते हैं, लेकिन फ्रंटल सिस्टम्स में थंडरस्टॉर्म काफी बनते हैं। फ्रंट्स बनते हैं। फ्रंट में मैंने आपको बताया कि कोल्ड एयर मास आ रहा है, इधर से हॉट एयर मास आ रहा है। तो इस फ्रंटल सिस्टम्स पे ऑलरेडी आपको पता है कि कोल्ड एयर मास नीचे जाएगा, हॉट एयर मास ऊपर जाएगा, वो हॉट एयर मास ऊपर जाके क्लाउड्स बनाएगा। अब किसी पर्टिकुलर दिन पे बहुत ज्यादा मॉइस्ट डे है तो उस मॉइस्ट डे के चलते बहुत ज्यादा आप कह सकते हो लो प्रेशर बनेगा, हवा ऊपर की तरफ जाएगी। 60 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड जो मिड लैटिट्यूड्स हैं वहाँ पे ऑलरेडी एक सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट बन रही है। उस सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट पे लेफ्ट से कूल एयर आती दिखाई दे रही है और राइट से वार्म एयर ऊपर की तरफ उठती दिखाई दे रही है। ये जो वार्म एयर है ये ऊपर उठ रही है और नीचे कूल एयर है। ये होता ही है फ्रंटल सिस्टम्स में। अभी इन्हीं फ्रंटल सिस्टम्स में जब आपकी वार्म एयर ऊपर जा रही है और कोल्ड एयर नीचे आ रही है, उसी दिन मान लीजिए बहुत गर्मी पड़ गई, बहुत मॉइस्ट दिन है, तो गर्मी की वजह से भी आप देख सकते हो कि हवा बहुत ऊपर उठेगी, ठीक है ना। तो लो प्रेशर और इंटेंस होगा और इस इंटेंस लो प्रेशर के चलते इतने बड़े क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स बन सकते हैं और फिर वो विकराल फॉर्म में इस प्रकार से जब बरसेंगे तो हमको नजर आएँगे। तो ये होते हैं थंडरस्टॉर्म्स। अब इसी थंडरस्टॉर्म में कभी-कभी क्या होता है कि from severe thunderstorms sometimes spiralling wind descends. इन्हीं सीवियर थंडरस्टॉर्म्स में से कभी-कभी स्पाइरलिंग विंड नीचे की तरफ डिसेंड करती हैं और वो घूमती सी हैं। इन्हीं विंड्स को आप टॉर्नेडो बोलते हो, ठीक है ना। They are actually known as tornadoes. और वो टॉर्नेडो आपको यहाँ पे नजर आया है। इस प्रकार के टॉर्नेडो खतरनाक होते हैं। अगर आप टॉर्नेडो को नीचे आ गए, कार वगैरह नीचे आ गई, उखाड़ के ऊपर आपको हवा में फेंक देगा ये, इतना डेंजरस होता है ये टॉर्नेडो। और ये टॉर्नेडो अगर समुंदर में आ गया तो कुछ इस प्रकार का दिखेगा। ये अपने आप में अलग डेंजरस हो रहा, पानी पूरा घुमा रहा है ये, ठीक है। तो जब ये समुंदर में आता है टॉर्नेडो, ये वाटर स्पाउट्स हो जाता है। तो थंडरस्टॉर्म अगर समुंदर के ऊपर आया तो उसमें से स्पाइरल निकला विंड का, तो वो वाटर स्पाउट बन जाएगा, जमीन के ऊपर निकला तो टॉर्नेडो बन जाएगा। ओके, तो ये है भाई यहाँ पे। तो जो बेसिकली हीट एनर्जीज है वो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है और इन पर्टिकुलर फिनोमिना के बाद जो ओवरऑल डिस्टर्बेंस है वो डिस्टर्बेंस डिसिपेट हो जाता है और फिर स्टेबल स्टेट में आ जाता है एटमॉस्फेयर। फिर एटमॉस्फेयर में वही फ्रंटल सिस्टम्स डेवलप होना, कोई मॉस डे के दिन थंडरस्टॉर्म बन गया, थंडरस्टॉर्म के बाद टॉर्नेडो बन गया, तो वो फ्रंटल सिस्टम्स पे जितना भी डिस्टर्बेंस बना था उसकी वजह से जितनी भी हीट एनर्जी एक्यूमुलेट हुई थी वो इन स्टॉर्म्स के फॉर्म में इधर उधर डिसिपेट हो गई, फिर स्टेबल कंडीशंस आ गई, फिर थंडरस्टॉर्म बनेगा, फिर टॉर्नेडो बनेगा, फिर डिसिपेट होगा, फ्रंटल सिस्टम्स बनेंगे, और ये साइकिल चलती रहती है। जरूरी नहीं है, याद रखिएगा कि सिर्फ फ्रंटल सिस्टम्स में, मिड लैटिट्यूड्स में ही बने आपके ये थंडरस्टॉर्म्स, ये किसी भी ज्योग्राफिकल लोकेशन पे बन सकते हैं। Got it? वीडियो पे लाइक का बटन दबाना मत भूलना, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें। Harshit Dwivedi डॉट कॉम पे जाके आप करंट अफेयर्स पढ़ सकते हैं। इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लें और Telegram Link ज्वाइन कर लें, वहां पे आपको इस लेक्चर का लिंक मिल जाएगा। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। Have a great day friends, good bye, take care.